अभी तक हम लोग स्टेशनरी फ्लूइड की बात करते आ रहे हैं। अगर फ्लूइड एक स्टैटिक कंडीशन में हो तो उसके अंदर का प्रेशर कैसे वेरी करेगा, ये तो हमने निकालना देख लिया है। अब अब बात करते हैं कि अगर फ्लूइड मोशन में आ जाए, मूव करने लगे, तो फिर चीज़ें कैसे वेरी करेंगी। तो यानी कि हम बात करने वाले हैं फ्लूइड डायनामिक्स के बारे में। और इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं एक ऐसा एग्जाम्पल लूंगा जो कि तुमने खुद भी देख रखा होगा अपनी ज़िंदगी में। अगर एक पानी का पाइप लो और उसे पानी धीरे धीरे निकल रहा है कुछ स्मॉल वेलोसिटी के साथ, तो पानी कहीं पास में ही जाके गिर जाएगा। लेकिन अगर तुम पाइप के इस सिरे को कॉम्प्रेस कर दो, दबा दो कुछ ऐसे, तो तुमने ये नोटिस किया होगा कि पानी की धारा ये पतली हो जाती है और ये अब तेज वेलोसिटी के साथ निकलती है और ये थोड़ी दूर जाती है। तो यानी कि इस वीडियो में हम ये पता लगाने वाले हैं कि एरिया और वेलोसिटी इसके बीच में रिलेशनशिप आखिर है क्या फ्लूइड्स के लिए। तो आओ एक और एग्जांपल लेते हैं इसे समझने के लिए। तो मेरे पास यहाँ पे है एक पाइप और इस पाइप की क्रॉस सेक्शन एरिया ये ऐसी है कि ये वाली एरिया ये थोड़ी सी पतली है, थोड़ी सी छोटी क्रॉस सेक्शन एरिया इसकी ए वन मान लेते हैं, और ये वाली एरिया ये थोड़ी सी मोटी है, इसकी क्रॉस सेक्शन एरिया ए टू मान लेते हैं। अब मैं क्या करने वाला हूँ कि मैं नल को चालू करूंगा तो पानी इसमें अंदर से आना चालू हो जाएगा, इस एंड से आना चालू होगा। ये कुछ ऐसे पानी आ रहा है और फिर यहाँ से निकल जाएगा पानी। तो मान लेते हैं कि पानी की एंट्री स्पीड ये कुछ हमें दी हुई है एज we one, पानी we one velocity के साथ एंटर कर रहा है। अब इस पाइप से लिक्विड निकल भी रही होगी, कुछ मान लो वेलोसिटी we to के साथ निकल रही है। अब क्योंकि क्रॉस सेक्शन एरिया ये अलग अलग है इसलिए वेलोसिटी ये भी अलग अलग हो सकती है। यही तो हमने देखा था अपने एग्जाम्पल में, जब मैं पाइप को कंप्रेस कर रहा था तो पानी उससे तेज वेलोसिटी के साथ, अलग वेलोसिटी के साथ निकल रहा था। हाँ, तो अब हमें ये पता लगाना है कि कुछ टाइम ड्यूरेशन टी में इस पाइप के अंदर कितनी वॉल्यूम ऑफ वाटर ये एंटर करती है। तो देखो, मान लेते हैं कि टी इक्वल टू ज़ीरो पे कुछ वाटर के मॉलिक्यूल्स यहाँ पे थे, इस क्रॉस सेक्शन एरिया पे थे। अब टाइम ड्यूरेशन टी के बाद ये वाटर के मॉलिक्यूल्स कुछ आगे बढ़ गए होंगे, कुछ डिस्टेंस ये आगे आ गए होंगे, मान लो कहीं यहाँ पे आ जाते हैं ये, ठीक है। तो ये दूरी कितनी हुई? अब देखो, मुझे पता है कि वाटर मॉलिक्यूल्स की वेलोसिटी स्पीड ये दी हुई है कुछ v one, v one speed, और मुझे पता है कि स्पीड होता है distance by time, distance divide by time t. अब अगर मैं दोनों साइड टी से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास आ जाने वाला है डिस्टेंस की वैल्यू, डिस्टेंस हो जाएगा वी वन इंटू टी। तो ये दूरी, इसे मैं वाइट से लिख देता हूँ, ये दूरी इसकी वैल्यू हो जाने वाली है v one into time t. तो ये तो हो गया डिस्टेंस। अब देखो, इन वाटर मॉलिक्यूल्स के पहले कुछ नए वाटर मॉलिक्यूल्स इंटर करने वाले हैं, खाली जगह तो होगी नहीं क्योंकि पाइप पूरी लंबी है मान लो, ठीक है, तो पानी इंटर ही करते जाएगा। तो यानी कि नया वॉल्यूम जो कि इस टाइम ड्यूरेशन टी में इंटर किया होगा इस पाइप के अंदर, वो होने वाला है ये पूरा ये पूरा वॉल्यूम। अब इसे दिखा देते हैं, ये वॉल्यूम कुछ ऐसे, ये पानी का वॉल्यूम नया इंटर करने वाला है इस पाइप के अंदर इस टाइम ड्यूरेशन टी के अंदर। अब पता करते हैं कि इस वॉल्यूम की वैल्यू कितनी है। तो देखो, मान लेते हैं कि ये टाइम का ड्यूरेशन ये बहुत ही छोटा है, तो यानी कि ये जो पाइप की क्रॉस सेक्शन है ना, इसमें कोई ज़्यादा चेंज नहीं आ रहा है, इसके डायमीटर, इसकी रेडियस में कोई ज़्यादा चेंज नहीं आ रहा है। और इस शेप को मैं एक सिलेंड्रिकल शेप मान लेने वाला हूँ और सिलेंडर की वॉल्यूम इसे तो कैलकुलेट करना मुझे आता है, ये हो जाएगा ये वाला area, cross section area into ये हाइट ऑफ द सिलेंडर। तो क्रॉस सेक्शन एरिया मुझे दिया हुआ है ए वन। अब लिख लेते हैं वॉल्यूम जो कि इंटर कर रहा है कैपिटल वी वन, जो कि वॉल्यूम इंटर कर रहा है, ये बराबर होने वाला है ये एरिया, क्रॉस सेक्शन एरिया जो कि है ए वन इंटू डिस्टेंस, ये हाइट ऑफ द सिलेंडर, और ये हमने कैलकुलेट कर लिया है एज वी वन टी। यहाँ पे वी वन, ये छोटा वी वन, ये वेलोसिटी है या फिर स्पीड मान लो, इंटू टी। तो ये तो हो गया वॉल्यूम जो कि एंटर कर रहा है इस पाइप को। अब आओ पता लगाते हैं कि कितना वॉल्यूम एग्जिट कर रहा है इस पाइप को इस टाइम ड्यूरेशन टी में। तो मान लेते हैं कि यहाँ पे टी इक्वल टू जीरो पे कुछ लिक्विड के मॉलिक्यूल्स हैं। अब इन लिक्विड्स के मॉलिक्यूल्स की कुछ वेलोसिटी है, यानी कि ये पाइप के बाहर आने वाले हैं। टाइम इंटरवल टी में ये कुछ इतना आगे आ गए हैं, मान लेते हैं ये कुछ इतना डिस्टेंस आगे आ गए हैं। अब इस डिस्टेंस की वैल्यू ये मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ, ये होगी वेलोसिटी इंटू टाइम। वेलोसिटी है वी टू इंटू टाइम, ये हो गया टी, यानी कि ये लिक्विड के मॉलिक्यूल ये इतना आगे आ चुका है। अब इसके पीछे यहाँ भी होने वाले हैं लिक्विड के मॉलिक्यूल्स और यहाँ भी होने वाले हैं लिक्विड के मॉलिक्यूल्स, यानी कि इतनी वॉल्यूम ये अब पाइप से बाहर आ चुकी है। वॉल्यूम ऑफ लिक्विड जो कि पाइप से बाहर आ चुकी है वो होगी ये वॉल्यूम। अब देखो इसकी वैल्यू आओ कैलकुलेट करते हैं। तो मान लेते हैं कि क्रॉस सेक्शन एरिया ये बिल्कुल भी चेंज नहीं कर रहा है, ये टाइम का जो इंटरवल है ना ये बहुत ही छोटा है, और ये एरिया, ये क्रॉस सेक्शन एरिया, इसकी रेडियस, इसकी डायमीटर ये चेंज नहीं कर रही है यहाँ से यहाँ के बीच में। तो यानी कि मैं अज्यूम कर सकता हूँ कि ये शेप ये ऑलमोस्ट सिलेंड्रिकल शेप है, और सिलेंडर की वॉल्यूम इसे तो मैं आसानी से निकाल सकता हूँ। ये होती है cross section area into height of the cylinder, यानी कि वॉल्यूम आउट वी आउट ये होने वाला है क्रॉस सेक्शन एरिया जो कि है A two into height of the cylinder, और ये हाइट हमने कैलकुलेट कर रखा है as V two into T, velocity two into time interval T. ये देखो ये कैपिटल वी ये एक्चुअली में वॉल्यूम है और ये स्मॉल we ये है वेलोसिटी। अब एक इंपॉर्टेंट बात, हमने कुछ पिछले वीडियोस में बात किया था कि लिक्विड्स ये ऑलमोस्ट इनकम्प्रेसिबल होते हैं, यानी कि इनकी वॉल्यूम ये कांस्टेंट रहने वाली है, यानी कि volume of liquid inside this pipe ये कांस्टेंट रहने वाली है। अगर तुम कुछ वॉल्यूम इनपुट कर रहे हो, कुछ, अ, वी वन वॉल्यूम ये कुछ इनपुट कर रहे हो, तो इतनी वॉल्यूम ऑफ लिक्विड ये निकलनी भी चाहिए। अगर तुम ज़्यादा वॉल्यूम इनपुट कर दोगे, इसका मतलब कि इसकी वॉल्यूम इनसाइड दिस पाइप ये तो बढ़ गई, यानी कि डेंसिटी बढ़ गई। अब ये तो पॉसिबल नहीं है यार, लिक्विड कंप्रेस तो कैसे हो सकता है, ये तो पॉसिबल नहीं है ना। तो यानी कि volume input should be equal to volume output.
यानी कि ये वाली वॉल्यूम, ये वाली चीज़ ये बराबर होने वाली है इस वाली चीज़ के। तो मैं लिख सकता हूँ A one V one into T ये बराबर होने वाला है A two V two into T के। और अगर तुम ध्यान से देखो तो हम यहाँ पे टी और टी ये सेम है और ये कैंसिल आउट हो जाने वाले हैं, ये ऐसे, और हमारे पास फाइनली बचेगा A one V one is equal to A two V two. इसका मतलब कि cross section area of tube into velocity of the liquid, इनका प्रोडक्ट हमेशा कांस्टेंट रहने वाला है, ये नंबर एक कांस्टेंट रहने वाला है। यहाँ देखो इस एग्जांपल में लिक्विड एंटर कर रही थी ट्यूब को through cross section area A one with velocity V one, तो इनका प्रोडक्ट हो गया A one into V one. अब ये कांस्टेंट रहने वाला है, इसका मतलब कि जब लिक्विड एग्जिट करेगी तो भी प्रोडक्ट सेम रहना चाहिए, लेकिन जब लिक्विड एग्जिट कर रही है तो क्रॉस सेक्शन एरिया ये तो बड़ा है यार, इसका मतलब कि जिस वेलोसिटी से लिक्विड एग्जिट करेगी ये छोटी होनी चाहिए, यानी कि we to ये छोटा होना चाहिए in comparison to V one, तभी तो A two into V two ये बराबर होगा A one into V one के। अब देखो इसकी मदद से हम अपने पुराने एग्जाम्पल को भी समझ सकते हैं। हमारा पुराना एग्जाम्पल जिसमें कि पानी निकल रहा था एक पाइप के थ्रू, और जब हमने इस पाइप के सिरे को कंप्रेस कर दिया था तो ये पानी की वेलोसिटी ये तेज हो गई थी। देखो यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं देखूं तो एरिया ये थोड़ा बड़ा है और वेलोसिटी कुछ v होने वाली है, लेकिन जब पानी यहाँ पे पहुंचती है तो एरिया छोटा हो गया है, यानी कि पानी के निकलने की वेलोसिटी ये बढ़ जाएगी, ताकि A one into V one ये बराबर हो A two into V two के। अब इसे ही हम कह देते हैं इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी। अब एक इंपॉर्टेंट बात ये कि इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी केवल एक particular type of liquid flow के लिए ही एप्लीकेबल है। जब लिक्विड स्टेडी फ्लो कर रही हो तभी इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी हम लगा सकते हैं। अब देखो स्टेडी फ्लो में होता क्या है कि एक पर्टिकुलर पोजीशन पे लिक्विड की वेलोसिटी वो हमेशा कांस्टेंट रहती है, हमेशा फिक्स रहती है, वो समय के साथ साथ चेंज नहीं करती है। कुछ समय बाद भी अगर तुम उस पोजीशन पे लिक्विड की वेलोसिटी को निकालोगे तो वो सेम रहने वाली है। हाँ, अलग-अलग पॉइंट पे अलग-अलग वेलोसिटी हो सकती है लिक्विड की, लेकिन समय के साथ साथ इन सारे पॉइंट्स की वेलोसिटी ये कांस्टेंट रहने वाली है। अब देखो इसके बारे में हम डिटेल में बाद में बात करेंगे, अभी के लिए तुम बस इस बात का ध्यान रखो कि इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी केवल स्टेडी फ्लो के लिए ही एप्लीकेबल है, और अगर तुम इनकम्प्रेसिबल लिक्विड की बात कर रहे हो तो उस केस में इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी हो जाएगी A one V one is equal to A two V two. अब आओ एक आखिरी चीज करते हैं, पता लगाते हैं कि कितनी वॉल्यूम ऑफ लिक्विड इस ट्यूब में एंटर करती है पर सेकेंड। तो देखो मुझे पता है कि टी टाइम ड्यूरेशन के अंदर कुछ V one volume of liquid ये एंटर कर जाती है, ये मैंने पहले ही कैलकुलेट कर रखा है। अब अगर मैं इस वॉल्यूम को डिवाइड कर दूं टी टाइम ड्यूरेशन से तो मेरे पास आ जाएगा अमाउंट वॉल्यूम ऑफ लिक्विड जो कि इंटर की इस ट्यूब को पर सेकेंड। तो थोड़ी सी जगह बना के करते हैं।
तो मुझे कैलकुलेट करना है वॉल्यूम ऑफ लिक्विड जो कि इस ट्यूब में एंटर कर रही है पर सेकेंड, तो यानी कि वो हो जाने वाली है वी वन, ये कैपिटल वी वन है, capital V one divide by जो टाइम ड्यूरेशन लगा इस वी वन वॉल्यूम को एंटर करने में। अब देखो इस पूरी चीज़ को हम बोल देते हैं वॉल्यूमेट्रिक flux. अब ये क्वांटिटी ये बताती है कि एक क्रॉस सेक्शन एरिया के थ्रू कितना वॉल्यूम क्रॉस कर रहा है पर यूनिट टाइम। यानी कि देखो यहाँ पे ये वाला क्रॉस सेक्शन एरिया, इसके थ्रू कितना वॉल्यूम क्रॉस कर रहा है पर यूनिट टाइम, ये बताती है वी वन बाई टी। अब इसे हम डिनोट करते हैं कुछ कैपिटल लेटर आर से, आर, और इसकी यूनिट ये तो तुम कैलकुलेट कर सकते हो, इसकी यूनिट हो जाएगी वॉल्यूम की यूनिट जो कि है metre cube divide by time की यूनिट जो कि है सेकेंड्स, यानी कि इसकी यूनिट हो जाने वाली है metre cube per second, volumetric flux की यूनिट। अब देखो वी वन बाई टी इसकी वैल्यू होने वाली है A one into V one के बराबर। इस इक्वेशन में अगर मैं टी से डिवाइड कर दूं दोनों साइड तो मेरे पास आ जाएगा V one by T is equal to A one into V one. आओ लिख लेते हैं, volumetric flux is equal to A A one into V one. अब मुझे पता है कि A one into V one इसकी प्रोडक्ट तो कांस्टेंट रहने वाली है, cross section area into velocity of liquid ये कांस्टेंट रहने वाली है, यानी कि volumetric flux in a laminar flow ये भी कांस्टेंट रहने वाली है, ये भी कांस्टेंट रहने वाली है। इसका मतलब ये कि अगर मैं ये वाला क्रॉस सेक्शन एरिया लूँ या फिर ये वाला क्रॉस सेक्शन एरिया या फिर कहीं बीच में कोई क्रॉस सेक्शन एरिया ले लूँ, तो इन सब एरिया के थ्रू जो वॉल्यूमेट्रिक flux मैं कैलकुलेट करूंगा वो सेम आने वाला है, वो कांस्टेंट आने वाला है। अब आओ एक बार रिकैप कर लेते हैं। स्टार्टिंग में हमने देखा इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी, जो कि ये कहती है कि अगर एक फ्लूइड स्टेडी फ्लो कर रही हो तो यानी कि उसकी क्रॉस सेक्शन एरिया और वेलोसिटी का प्रोडक्ट कांस्टेंट रहने वाला है। किसी भी एक लोकेशन पे area into velocity A one V one ये बराबर होने वाला है किसी और लोकेशन पे ए टू वी टू के। अब एरिया इंटू वेलोसिटी के प्रोडक्ट को हम वॉल्यूमेट्रिक flux भी बोलते हैं, जिसका मतलब होता है कि volume crossing a cross section per unit time.